शैम्पू करने के बाद आपको बस एक काम करना है और आपके बाल जो है बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी हो जाएंगे। डैमेज हेयर को रिपेयर करेगा ये और आपके बालों में जो भी हेयर प्रॉब्लम है उसको दूर करेगा। आपको क्या करना है ना कि आपको सबसे पहले अपने बालों में अच्छी तरह से पहले शैम्पू कर लेना है। जब आप शैम्पू अच्छी तरह से कर लें उसके बाद आपको एक खाली कटोरी में लेना है एक बड़ा चम्मच कंडीशनर। जो भी कंडीशनर आप यूज़ करते हैं वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। कोई भी ब्रांड का, कोई भी यहाँ पे मैं ब्रांड का नाम नहीं ले रही हूँ, तो जो भी आपका फेवरेट कंडीशनर है वो आप ले लीजिए। नेक्स्ट चीज़ जो आपको इसमें ऐड करना है वो है एक विटामिन ई कैप्सूल का पूरा जेल। जब भी बालों के झड़ने की बात हो, बालों की ग्रोथ रुक गई हो, तो उस समय हमें विटामिन ई का जो है सेवन करने के लिए कहा जाता है, बालों में कहा जाता है इसको लगाओ आप, इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो विटामिन ई जो है वो रुके हुए hair growth को जो है वो स्टार्ट करता है और साथ में आपके बालों को हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट चीज़ जो हम यहाँ पे ले रहे हैं वो है राइस वाटर, यानी कि चावल का पानी। आपको राइस लेना है, उसके बाद उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए और आधे घंटे के लिए उसको पानी में डालकर छोड़ दीजिए और जो पानी रहेगा ना उसको आपको इसमें डाल लेना है।
राइस वाटर को ना।
बालों के लिए एक मैजिकल वाटर कहा जाता है, क्योंकि किसी भी कारण से अगर आपके बाल जो है ख़राब हो गए, चाहे केमिकल अगर आपने लगाया, कोई भी कलरिंग हम अपने बालों में लगाते रहते हैं, या फिर कोई ऐसा शैम्पू लगा लिया है, या फिर आपके बालों में पॉल्यूशन, धूल मिट्टी, या फिर जो सूरज की तीखी किरणें हमारे बालों पे पड़ती हैं, बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। तो डैमेज हेयर तो कभी ग्रो करेंगे नहीं, कभी शाइन उसमें रहेगी नहीं। तो ये जो चावल का पानी है ना, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपके डैमेज हेयर को रिपेयर करने के लिए। देखने में तो ये सब रेमेडी जो है ना बहुत ही सिंपल लगते हैं, लेकिन अगर आप इसका इस्तेमाल हमेशा करते रहेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा आपके बाल, आपकी स्किन जो है खूबसूरत बनी रहती है। मैंने यहाँ पे लगभग आधा चम्मच ग्लिसरीन लिया है जो आपके बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की शाइनी चमक लाएगा आपके बालों में।
अच्छी तरह से मिक्स करना है और उसको तुरंत आपको शैम्पू करने के बाद अच्छी तरह से बालों में लगा लेना है। पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ना है। उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने बालों को वॉश कर लीजिए। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thank you.